आपने फिल्मों में देखा होगा कि अमेरिका, यूके और जापान जैसे देशों में पानी के नीचे बनी सुरंग से होते हुए ट्रेन गुजरती है। हमारे देश में ये होना किसी सपने से कम नहीं होगा, लेकिन अब हमारे देश में भी ऐसा अजूबा हो चुका है। जी हाँ, लंदन और पेरिस के बीच इंग्लिश चैनल में बनी सुरंग जैसे ही भारत में भी पहली बार मेट्रो ट्रेन के लिए अंडर वाटर सुरंग बनाई गई है और यह इतिहास बनाया है Kolkata metro ने। Kolkata metro हमारे देश की पहली मेट्रो सेवा थी। वर्ष 1972 में Kolkata metro का निर्माण कार्य चालू हुआ और पूरी तरह से यह 1995 में बनकर तैयार हुई। कोलकाता के बाद दिल्ली, बेंगलुरु, गुरुग्राम, मुंबई, जयपुर, चेन्नई, कोची, लखनऊ और हैदराबाद जैसे बड़े शहरों में मेट्रो सेवा की शुरुआत हुई और अब Kolkata metro ने एक और इतिहास बना दिया है। कोलकाता में ही हुगली नदी के नीचे एक सुरंग बनाया गया है और यह किसी नदी के नीचे बनी देश की पहली मेट्रो रेलवे सुरंग है। यह सुरंग कोलकाता के दो मेट्रो स्टेशन हावड़ा मैदान को राइटर्स बिल्डिंग से जोड़ता है। इस सुरंग को हुगली नदी के सतह से 32 मीटर नीचे बनाया गया है। नदी के भीतर सुरंग की कुल लंबाई 520 मीटर है और मेट्रो को सुरंग पार करने में लगभग 45 सेकंड का समय लगेगा। हाल ही में मेट्रो का हावड़ा मैदान से राइटर्स बिल्डिंग के बीच एक ट्रायल पूरा हुआ है। इस तरह से हमारे देश में पहली बार अंडरवाटर metro का ट्रायल किया गया। इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने में कुल 120 करोड़ रुपयों का खर्च आया है। इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2009 में हुई थी और दिसंबर 2023 तक इसे कंप्लीट कर लिया जाएगा। आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं।